दिल्ली शराब नीति मामले में अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी और उनकी अंतरिम जमानत पर सुप्रीम कोर्ट में शुक्रवार को दो घंटे बहस चली। जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की बेंच ने लोकसभा चुनाव को देखते हुए केजरीवाल की अंतिम जमानत पर विचार किया है ताकि वे कैंपेन में हिस्सा ले सके। बेंच ने कहा कि मेन केस में समय लग सकता है, इसलिए अंतरिम जमानत की शर्तों को भी बताया जाए। इस मामले में कोर्ट ने ईडी से कहा कि अगली सुनवाई में अंतरिम जमानत की स्थिति पर फैसला किया जाएगा। केजरीवाल की ओर से वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी और ईडी की तरफ से एएसजी एसवी राजू ने सुप्रीम कोर्ट में दलीलें रखी। सिंघवी ने कहा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री के खिलाफ कोई सबूत नहीं और उनकी गिरफ्तारी गैरकानूनी है। उन्होंने ईडी, ईडी के नो समन का जवाब दिया था और गिरफ्तारी का आधार नहीं हो सकता। एसवी राजू ने कहा कि केजरीवाल को गिरफ्तार करने का निर्णय एक स्पेशल जज द्वारा लिया गया था। हाईकोर्ट ने गिरफ्तारी से रोकने का फैसला किया था। इस घटना के संबंध में आगे की कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें कि इस मामले में अगली सुनवाई सात मई को की जाएगी। केजरीवाल के वकीलों और ईडी के प्रतिनिधियों ने बेंच के सामने अपनी दलीलें रखी। केजरीवाल को शराब नीति केस में इक्कीस मार्च को अरेस्ट किया गया था और उन्हें रिमांड पर भेजा गया था और उन्हें कोर्ट ने न्यायिक हिरासत में भेज दिया था।